नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर। बैड बैंक में जाएंगे 80 बड़े एनपीए खाते, खाते की साइज 500 करोड़। होम लोन में 9.6% तक का इजाफा, छोटे शहरों में बनाने लगे घर। बैंकों के बुरे फंसे कर्जों के लिए घोषित बैड बैंक अभी भले ही शुरू नहीं हुआ है, पर इसके लिए बुरे फंसे कर्ज यानी एनपीए वाले अकाउंट आने लगे हैं। खबर है कि करीबन 80 बड़े एनपीए वाले अकाउंट इस बैड बैंक में ट्रांसफर हो जाएंगे। यह बैड बैंक अगले महीने से शुरू हो सकता है। बैड बैंक का नाम national asset reconstruction company limited यानी एनआरसीएल है। इसमें खातों के जाने का मतलब ये है कि यह ग्राहक से पैसा वसूलेगा। बैंकों के जो पूरे फंसे कर्ज वाले खाता है वे इस संस्थान को ट्रांसफर किए जाएंगे। एनआरसीएल को 2021 से 22 के बजट में घोषित किया गया था। यह एक तरह की एनपीए का निपटारा करने वाला संस्थान होगा। Bureau report, BCN news. पांच राज्यों के चुनाव नतीजे आने के बाद 5 से 21 मई के बीच पेट्रोल दो दशमलव अड़तीस रुपए और डीजल दो दशमलव निन्यानवे रुपए प्रति लीटर महंगा हो गया है। शुक्रवार को nagpur में प्रति लीटर पेट्रोल निन्यानवे दशमलव अठारह रुपए और डीजल उनब्बे दशमलव बावन रुपए के रेट पर बिका है। लगातार हो रही इस मूल्य वृद्धि से शीघ्र ही सादा पेट्रोल का रेट 100 रुपए के पार जाने की आशंका बनी हुई है। वहीं पावर पेट्रोल शहर में पहले ही एक सौ दो दशमलव चवालीस रुपए प्रति लीटर के रेट पर बेचा जा रहा है। इस मूल्य वृद्धि से वाहन चालकों की काफी जेब कट रही है। ऐसे में ग्राहक संगठन पेट्रोल और डीजल को जीएसटी के दायरे में लाने की मांग कर रहे हैं। उनका कहना है कि ऐसा होने पर रेट कम होकर वाहन चालकों को राहत मिलेगी। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ अभिषेक पांसी की रिपोर्ट। महामारी और वित्त वर्ष की पहली छमाही में देशव्यापी लॉकडाउन के बावजूद वित्त वर्ष 2020-21 के पहले 9 महीनों में होम लोन की कुल ग्रोथ नौ दशमलव छह फीसदी रही। गुजरे वित्त वर्ष के पहले 9 महीनों में होम लोन का आंकड़ा रुपयों के मामले में 22.3 लाख करोड़ रुपए पर पहुंच गया है। होम लोन में वृद्धि छोटे शहरों से निकली। कोविड नाइन्टीन की पहली लहर का असर काफी हद तक बड़े शहरों तक सीमित रहा, जिसकी वजह से कई लोगों ने छोटे शहरों में घर लिए। नतीजा ये निकला कि टीयर 2 और टीयर 3 शहरों में होम लोन की सबसे उच्च दर दर्ज की गई। भारत में एक क्रेडिट ब्यूरो का संचालन करने वाले प्रिक्र की एक रिपोर्ट के मुताबिक मेट्रो शहर के मुकाबले छोटे शहरों में होम लोन की सालाना ग्रोथ रेट उच्च रही है।
Bureau report, BCN news. Covid 19 महामारी के दौरान देश में पेट्रोल और डीजल की खपत में कमी आई है, जबकि रसोई गैस की खपत बढ़ गई है। वित्त वर्ष 2020 और 21 में देश में पेट्रोल की खपत 280 लाख टन रही। इससे पहले वित्त वर्ष 2019 और 20 में 300 लाख टन पेट्रोल बिका था। इस प्रकार की इसकी बिक्री छह दशमलव सड़सठ प्रतिशत कम हुई है। इस दौरान उत्पादन तीन सौ छियासी लाख टन से घटकर तीन सौ अट्ठावन लाख टन पर आ गया। इसी तरह डीजल की खपत भी 2019-20 के 8.26 करोड़ टन से ग्यारह दशमलव निन्यानवे प्रतिशत कम होकर सात दशमलव सत्ताईस करोड़ टन रह गई। डीजल का उत्पादन भी एक साल पहले के ग्यारह दशमलव ग्यारह करोड़ टन की तुलना में दस दशमलव शून्य चार करोड़ टन रहा है। देश की सबसे बड़ी तेल विपणन कंपनी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के अध्यक्ष एम एम वैद्य ने कंपनी के तिमाही परिणामों की घोषणा के दौरान बताया है कि इस समय पेट्रोल डीजल की मांग सामान्य दिनों की तुलना में 15 से 20 प्रतिशत कम है। हालांकि रसोई गैस की मांग करीब 5 प्रतिशत बढ़ी है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार पिछले वित्त वर्ष में एलपीजी की खपत दो सौ छिहत्तर लाख टन रही। यह वित्त वर्ष 2019 और 20 के दो सौ तिरसठ लाख टन से चार दशमलव चौरानवे प्रतिशत अधिक है। हालांकि एलपीजी का उत्पादन 128 लाख टन से घटकर 121 लाख टन रह गया। इससे पहले वित्त वर्ष 2019 और 20 में एलपीजी की खपत पाँच दशमलव बासठ फीसदी बढ़ी थी। कोविड 19 के कारण पिछले साल मार्च के आखिरी सप्ताह में देश भर में लॉकडाउन लगाया गया था। मई से इसमें धीरे धीरे छूट दी गई थी, लेकिन महामारी की दूसरी लहर के कारण एक बार फिर कई राज्यों में पूर्ण या आंशिक लॉकडाउन है। इससे पेट्रोल डीजल की मांग प्रभावित हो रही है। उड़ानों पर प्रतिबंधों के कारण विमान ईंधन की मांग खासी प्रभावित है। Bureau report, BCN news. विदेशों में खाद्य तेलों में नरमी के बीच दिल्ली थोक बाजार में शुक्रवार को इनकी कीमतों में तेजी रही। दालों के भाव में टूट गए, जबकि अनाज और चीनी के दाम गत दिवस के स्तर पर पड़े रहे। तेल तिलहन की बात करें तो वैश्विक स्तर पर मलेशिया के बुर्सा मलेशिया डेरिवेटिव एक्सचेंज में पाम ऑयल का अगस्त वायदा 125 रेटिंग लुढ़क कर तीन हजार नौ सौ सत्तासी रेटिंग प्रति टन रह गया। जुलाई का अमेरिकी सोया तेल वायदा भी शून्य दशमलव इक्यावन सेंट फिसल कर पैंसठ दशमलव पच्चीस सेंट प्रति पौड बोला गया। स्थानीय बाजार में आवक कम रहने से पाम ऑयल एक सौ सैंतालीस रुपए और मूंगफली तेल एक सौ चालीस रुपए प्रति क्विंटल महंगा हुआ है। सरसों तेल, सूरजमुखी तेल, सोया तेल और वनस्पति के भाव में कोई बदलाव नहीं हुआ है। गुड़ चीनी की बात करें तो मीठे के बाजार में चीनी की कीमत में कोई बदलाव नहीं हुआ है। गुड़ के भाव भी गत दिवस के स्तर पर पड़े रहे। Bureau report, BCN news. खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों।
बैड बैंक में जाएंगे 80 बड़े एनपीए खाते, खाते की साइज 500 करोड़। होम लोन में 9.6 प्रतिशत तक का इजाफा, छोटे शहरों में बनाने लगे घर। बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसे अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।